Hello guys, my name is Amit Saini और जनरल स्टडीज़ के Indian Polity के इस सेक्शन में लेक्चर सेकंड में आपका स्वागत है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के इश्यूज हम डिस्कस कर रहे थे। देखिए, ये पहला चैप्टर है लक्ष्मीकांत बुक के अंदर। एक तो इंपॉर्टेंट चीज़ आप याद रखिए, लक्ष्मीकांत बुक अपने साथ में रखिए। पॉलिटी का कुछ भी पढ़ रहे हो, लक्ष्मीकांत आपके पास में होनी चाहिए और उसके चैप्टर्स को जितनी बार आप पढ़ सकते हो उतनी बार पढ़िए। अक्टूबर में आपका एग्जाम है, जितनी बार उसकी रीडिंग करोगे उतना ही आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि वो एक ऐसी बाइबल है, ऐसे मान लीजिए पॉलिटी के लिए। उसके बाहर एक तो कुछ आना नहीं है, दूसरा वो याद नहीं रहती है। और ये जो तरीका एमसीक्यूज़ का है वो इसलिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब आप पॉलिटी दो बार पढ़ोगे ना खुद से, तब आपको समझ में आएगा कि एमसीक्यूज़ कितने इंपॉर्टेंट हैं और मिनिमम टाइम में एमसीक्यूज़ के थ्रू ही पॉलिटी सबसे बेस्ट तरीके से हो सकती है। तो इस लक्ष्मीकांत की जो बुक है, जो बाइबल है, उसको आपको पूरा पढ़ना है। इसको आप गीता मानो, बाइबल मानो, कुरान मानो, कुछ भी मान लो, लेकिन लक्ष्मीकांत इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट बुक है। ऐसे ही हिस्ट्री की अगर बात करें तो बिपिन चंद्रा है और स्पेक्ट्रम है। ये फ्रीडम स्ट्रगल या फिर हिस्ट्री का जो हमारा पार्ट है उसके लिए इम्पोर्टेंट बुक है। और एक रमेश सिंह जो आती है वो आपकी इकोनॉमी के लिए आपको ये पढ़नी है। ये टेक्स्ट बुक है तीन। बाकी देखिए, अकाउंटिंग प्रिंसिपल का जो इशू है, अकाउंटिंग प्रिंसिपल के अंदर जो अधिकतर जो चीज़ें हैं वो कवर हो जाएंगी। इंडस्ट्रियल लॉ, लेबर लॉज में कवर हो जाएंगी और सोशल सिक्योरिटी में कवर हो जाएगा। Current Affairs में क्वेश्चंस, डिटेल्स और बहुत सारे एक्सप्लेनेशन और बहुत सारी जो डिटेल्स हैं वो आपको मिल ही जाएंगे। थर्टी लेक्चर्स आएंगे Current Affairs के, तो ये कवर होगा। इसके साथ में कोई एक मैगज़ीन आप जो है वो पढ़ सकते हो। मंथली मैगज़ीन जो आती हैं, जो सिविल सर्विस के लिए बहुत सारी मैगज़ीन्स आती हैं, दृष्टि आती है, सी एस सी आती है और और भी बहुत सारी आती हैं, तो वो कोई भी आप पढ़ सकते हो। विजन पढ़ सकते हो, ये आप पढ़ सकते हो। बस इतना ही आपको सोर्स लेना है काम में। बाकी ये जो तीन इंपॉर्टेंट स्पेसिफिक जो हैं वो तो कवर हो ही जाएंगे कोर्स से ही। इन सब के लिए आप ये पढ़ सकते हो। तो अक्टूबर तक का आपके पास टाइम है और 150 लेक्चर्स इस कोर्स में आएंगे जो अधिकतर सिलेबस को कवर कर ही देंगे। लेकिन साथ में अगर आप ये बुक्स की रीडिंग आप लगाओगे तो एकदम परफेक्ट आपकी तैयारी हो जाएगी। परफेक्ट इसलिए कि इस कोर्स में जो भी कुछ कवर किया जाएगा वो आपको और अच्छे तरीके से याद रहेगा इन टेक्स्ट बुक की रीडिंग के साथ में। तो ये तीन टेक्स्ट बुक मैंने आपको बताई हैं। या तो बिपिन चंद्रा आप लीजिए हिस्ट्री के लिए, या स्पेक्ट्रम ले लीजिए, ये हिस्ट्री के लिए थी, और रमेश सिंह जो है वो इकोनॉमी के लिए थी, और लक्ष्मीकांत पॉलिटी की है। ये तीन जीएस के लिए बुक्स है और Current Affairs की एक मैगजीन आप ले सकते हो। बाकी सब चीज़ें कोर्स में आने भी वाली हैं, ठीक है, ये याद रखिए। और ये चीज़ मैं बता रहा हूँ कि मोर देन सफिशिएंट आपकी तैयारी हो, हंड्रेड परसेंट सिलेबस आपका कवर हो इसके लिए।
ठीक है, तो ये एग्जाम हमें याद रखना है और एक नंबर आप लिख लीजिए, दिमाग के अंदर बिठा लीजिए, 24, ये 24 आवर्स हैं आपके पास में, यही सबसे बड़ा आपका टूल है और ये ही आपको पहुंचाएगा सबसे ऊपर भी और यही आपको पीछे भी रख देगा। क्यों? क्योंकि अगर आपने इस 24 आवर्स की इंपॉर्टेंस समझी, इस टाइम आप बैठ रहे हो, इस आवर में आपने कितना गेन किया, कितना अपनी तैयारी की तरफ आगे बढ़े आप, अगर ऐसे असेसमेंट करके चलोगे तो आप बहुत ऊपर पहुंच जाओगे लाइफ में। लेकिन अगर आपने 24 आवर्स कैसे भी निकाल दी, देखिए टाइम खराब करने के हजार लाख करोड़ तरीके हैं, लेकिन मेहनत करने का एक ही तरीका है, दिमाग लगा के, फोकस लगा के, कंसिस्टेंटली एक्टिव होकर पढ़ाई करना, एक ही तरीका है। वो आपने फॉलो किया तो यही 24 आवर्स आपको बहुत ऊपर पहुंचा देंगे। ये चीज़ आप हमेशा याद रखिए। और डिस्टर्ब होने के बहुत तरीके हैं, कोई इंसान फालतू के आर्गूमेंट में घुसता है, कोई बर्डन देखता है एडिशनल, कोई कुछ करता है, और कुछ भी हो, आपकी एफिशिएंसी आपके पास में है। आपका ब्रेन जितना शांत होगा उतना ही अच्छा आप काम कर सकते हो, उतना ही ज़्यादा पढ़ाई आप करोगे। आपका ब्रेन ही शांत नहीं है तो छोटा काम भी होगा तो भी आप उसको कर, कर भी नहीं पाओगे, ये इशू है। तो आपके ब्रेन को आप कंट्रोल करो, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। और फिर टूल आपके पास में है ये 24 आवर्स। अब कोर्स आपके पास में है, बुक मैंने आपको बता दी है, ज़्यादा कुछ पढ़ना भी नहीं है, ज़्यादा कुछ टेक्स्ट बुक मैंने आपको बताई भी नहीं, मैंने आपको कोई 20 बुक्स की लिस्ट नहीं दी है, इतना ही सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है। और ये सब अगर आपने कर लिया अक्टूबर तक, तो आप सोचिए आप एक बहुत इंपॉर्टेंट, सेफ और रिस्पेक्टेबल पोजीशन के ऊपर होंगे और लाइफ में आगे भी प्रोग्रेस के चांसेस काफ़ी बढ़ेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8 हमने पढ़ लिया था। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखिए वहीं से स्टार्ट होता है, और जो 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट जो आया था, मैंने आपको पिछले लेसन के अंदर भी एक एक चीज़ बार बार रिपीट कर करके बोली थी, तो जो मैं बोलता हूँ उसको बहुत ध्यान से आप सुनिए, उसको नोट भी कर लीजिए। कुछ बातें जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं वो मैं बार बार बोलता हूँ। मैंने आपको जैसे बोला कि रेगुलेटिंग एक्ट से उन्होंने रेगुलेशन स्टार्ट किया था पहली बार, किसने? ब्रिटिश पार्लियामेंट ने कंपनी के ऊपर। तो ये चीज़ आपको नोट करनी है ऐसे, और ऐसे आपको याद भी रहेगा। अब जो मेरा एक्सपीरियंस है इतने सालों का, 7-8 सालों का, तो वो उसके बाद ये चीज़ मेरे दिमाग में ये चीज़ फिक्स हो गई है कि हाँ ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए, इस तरह से बताना, क्योंकि ऑब्जेक्शन आएगा क्वेश्चन के अंदर और वो आपको रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा कि हाँ ये बात सच है कि क्या 1773 एक पहला स्टेप था रेगुलेशन स्टार्ट करने का कंपनी के ऊपर ब्रिटिश पार्लियामेंट का। यस, तो ये कोई रेगुलेशन इंडियंस के ऊपर नहीं था, ये रेगुलेटिंग एक्ट था जो ब्रिटिश पार्लियामेंट का और ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर था, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद हमने सारी चीज़ें पढ़ी ही थी और छोड़ा कुछ भी नहीं था इसमें, सब कुछ हमने कवर किया है। याद रखिए पूरा चैप्टर मैं करा रहा हूँ इस क्वेश्चन से, ये भी चीज़ आप अच्छे से ध्यान रखिए। लक्ष्मीकांत अगर आप खोल के देखेंगे तो उस चैप्टर से ज़्यादा मैंने आपको इसमें पढ़ाया है। क्वेश्चन अगला कि जो चार्टर एक्ट आया 1793 में, ये चार्टर एक्ट की सीरीज एक तरह से चली थी जिसमें 20-20 साल के ऊपर आए थे। तिरानवे में आया, फिर 1813 में आया, फिर 1833 में आया और फिर लास्ट जो है 1853 में आया। ऐसे ये 20-20 साल के अंतराल पे आते गए थे चार्टर एक्ट्स, ठीक है। एक चार्टर सबसे पहले इशू हुआ था 1600 के साल में, जब ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया आई थी, तब क्राउन ने एक चार्टर दिया था, वो चार्टर इशू हुआ था। ये चार्टर एक्ट है। पहला क्वेश्चन है, autonomy was restored to Madras and Bombay presidencies, क्या ऐसा हुआ था? देखिए, ऑटोनॉमी रिस्टोर नहीं की गई थी, याद रखिए। ये डिसेंट्रलाइजेशन स्टार्ट हो गया था इस रेगुलेटिंग एक्ट के अंदर और ये पीक पे पहुंचा था 1833 तक, जब गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल 1833 में गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाया गया था, तब ये पीक पे था। डी जो, जो सॉरी सेंट्रलाइजेशन, डिसेंट्रलाइजेशन मैंने गलत बोल दिया, सेंट्रलाइजेशन जो था वो पीक पे था। क्यों? जैसा हमने पढ़ा रेगुलेटिंग एक्ट में बंगाल के अंडर ही ये मद्रास, बॉम्बे ये सब आ गए थे और सारा कंट्रोल इसके अंडर आ गया था, तो ये सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसीज बढ़ गई थी। तो इसका मतलब ऑटोनॉमी रिस्टोर नहीं करी, करी थी, ऑटोनॉमी रिस्टोर कर दी तो वो तो डिसेंट्रलाइजेशन हो जाता, तो ये तो बाद में जाके हुआ था, ठीक है। ये नहीं की थी, गलत है। The salaries of the staff and board of control were also now charged to the company. देखिए, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स होते गए थे टाइम के साथ साथ में, कंपनी के ऊपर जो है प्रेशर बढ़ता ही गया था, ये आप याद रखिए। और ये जो बात थी कि जो सैलरी जो थी स्टाफ की, बोर्ड ऑफ कंट्रोल की, जो ब्रिटेन में बैठे थे, उनकी जो, जो भी कुछ अलाउंस सैलरी, सैलरी कुछ भी उनके ऊपर उनको जो देना होता था वो भी अब कंपनी के रेवेन्यू से आता था, तो ये भी हो गया था। तो दूसरा सेंटेंस सही है, पहला गलत है। मैंने जो बोला कि ऑटोनॉमी नहीं दी थी उनको, वो अभी भी गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के अंडर ही आते थे, मद्रास और बॉम्बे जो प्रेसिडेंसीज थी, ये प्रेसिडेंसीज बोली जाती थी। तो ये देखिए, बहुत मिनिमल चेंजेस किए थे। 1793 की डेट आप, आप याद रखिए, ये चार्टर एक्ट था पहला, और ये वो टाइम था जब परमानेंट सेटलमेंट जो, जो था वो आया था, और ये बड़ा बड़ा ही इंपॉर्टेंट फेज था। कॉर्नवालिस इंडिया में था, वो अब काम कर रहा था, और 20 साल के लिए क्या किया गया था इस पहले चार्टर एक्ट से, कंपनी के ट्रेड मोनोपोली को अगले 20 साल के लिए कंटिन्यू कर दिया गया था, क्योंकि ट्रेड की मोनोपोली थी और कोई दूसरी कंपनी इंग्लैंड की यहाँ पर ट्रेड नहीं कर सकती थी। ये ईस्ट इंडिया कंपनी के पास ही प्रिविलेज था और ये तब से चलता आ रहा था 1600 से, और ये कर रहे थे अपना ट्रेड, तो इस मोनोपोली को 20 साल के लिए बढ़ा दिया था।
बाकी चीज़ें आपको मैंने पहले पढ़ाई दी थी कि पॉलिटिकल और कमर्शियल फंक्शंस को सेपरेट कर दिया था पिट्स इंडिया एक्ट ने, लेकिन जो ट्रेड वाला जो था वो कंपनी के हाथ में ही था और वो ब्रिटिश जो क्राउन था उसी ने तो अलाउ कर रखा था इस कंपनी को कि आपकी मोनोपोली रहेगी, आप ही ट्रेड कर सकते हो, कोई दूसरी कंपनी ट्रेड नहीं करेगी इंग्लैंड की तरफ से। तो ये 20 साल के लिए और बढ़ाया गया था, इसमें 20-20 साल के लिए बढ़ाते गए थे ये इन चार्टर एक्ट्स के अंदर। तो ये पहला चार्टर एक्ट था और इसमें 20 साल के लिए बढ़ा दिया। सैलरी स्टाफ की जो थी वो सब जो अब कंपनी के ऊपर चार्ज हो गया था और गवर्नर जनरल को और पावर्स दे दी गई थी जो दूसरी प्रेसिडेंसीज थी उनके ऊपर। और इसकी जो ओवर रूल करने की जो पावर थी कि मतलब वो कुछ भी और काउंसिल के जो मेंबर्स थे वो अगर कुछ भी और कोई बात बोलते तो उसको ओवर रूल कर सकता था गवर्नर जनरल, मतलब वो काफ़ी स्ट्रांग हो गया था। आपको याद होगा ये ओवर राइडिंग पावर कॉर्नवालिस ने मांगी थी और ये इसमें भी अपहेल्ड की गई थी। इसके अलावा सीनियर ऑफिशियल जो थे कंपनी के वो इंडिया छोड़ के आराम से नहीं जा सकते थे बिना परमिशन के, ये कंट्रोल बढ़ा दिया गया था। और गवर्नर जनरल, गवर्नर्स और कमांडर इन चीफ, इनके अपॉइंटमेंट के लिए रॉयल अप्रूवल ज़रूरी था, मतलब कि क्राउन से पूछ के वो कर सकते थे, तो ये एक और कंट्रोल बढ़ गया। और कंपनी का जो रूल था ब्रिटिश टेरिटरीज इन इंडिया के ऊपर, मतलब जो इंडिया में जो टेरिटरी थी वो ब्रिटिश टेरिटरीज बोले जाने लग गई थी, तो ये इसने कंटिन्यू भी कर दिया था इसको। तो 20 साल के लिए ट्रेड कंटिन्यू कर दिया और ये उसका जो रूल था वो भी कंटिन्यू रखा। ये इंपॉर्टेंट इसका सबसे सार था इस 1793 चार्टर एक्ट का। तो ये देखिए सारा आप पढ़ सकते हो, पीडीएफ में सब कुछ दिया हुआ है। ये देखिए एक और इंपॉर्टेंट चीज थी कंट्री ट्रेड। ये क्या था? Company was granted the authority to grant licenses to individuals and company employees to carry on trade in India. देखिए कंपनी के जो ऑफिशियल जो थे, मतलब कंपनी जो थी वो क्या करती थी, इंडिया में कोई और व्यापार करना चाहता है तो वो उनको लाइसेंस देते थे कि भाई जैसे कोई एक व्यापारी है उसको लाइसेंस दे दिया, तू यहाँ पर ये व्यापार कर सकता है इंडिया में, तो वो कंपनी उनको लाइसेंस देती थी। सोचिए क्या मजाक था हमारा देश, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी इंग्लैंड से आई और हम पे राज किया और वो हमको अलाउ कर रहे थे यहाँ पर ट्रेड करने के लिए। ये कंट्री ट्रेड था। और इससे एक, एक चीज़ क्या स्टार्ट हुई थी, चाइना को जो है ओपियम का शिपमेंट होने लग गया था। चाइना से चाय लेते थे अंग्रेज और बहुत महंगी होती थी, काफ़ी पेमेंट होता था। तो बाद में इनको देख, इनको लगा यार ये तो काम चलेगा नहीं, तो इन्होंने एक नया रास्ता निकाला, अफीम बेचना शुरू कर दिया चाइना को। चाइना में पहले अफीम नहीं होती थी, चाइना को बेचना शुरू किया। फिर धीरे धीरे शुरू में तो वो दवाई की तरह जाती थी, बाद में उसके लोग एडिक्ट होने लग गए ओपियम के, अफीम के, और बाद में जानबूझ के उसको ये एडिक्ट बनाया अंग्रेज़ों ने। तो बाद में उसका काफ़ी विरोध हुआ चाइना में कि हमारा कल्चर सारा खत, इन्होंने ख़राब कर दिया और अफीम जो है यहाँ पर लोग एडिक्ट हो गए चाइना के अंदर। तो ओपियम वॉर्स हुई थी चाइना के साथ में अंग्रेज़ों की, उसकी शुरुआत यहीं से होती है, इसी कंट्री ट्रेड से। तो आपसे पूछ सकते हैं और देखिए इस एक्ट ने रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन और जुडिशरी फंक्शन जो थे कंपनी के उनको अलग कर दिया, सेपरेट कर दिया कि फिस्कल जो भी हैं वो एडमिनिस्ट्रेशन के इश्यूज अलग रहेंगे और जुडिशरी के अलग रहेंगे। तो रेवेन्यू कोर्ट्स होती थी, माल अदालत, वो अब डिसअपियर हो गई थी। ये भी आप याद रखिए, माल अदालत की जो माल गुड्स जो होती थी उन्हीं से रेवेन्यू और उन्हीं का ही जो भी कुछ था रेवेन्यू जनरेट होने के सबसे बड़े साधन थे, तो माल अदालत होती थी वो बंद हो गई थी। और ये जो कंट्री ट्रेड जो था, ये प्रिविलेज भी इसको बोलते थे, ये सबसे इंपॉर्टेंट हाईलाइट भी था इसका, याद रखिए। तो हमने क्या पढ़ा, 1793 का जो चार्टर एक्ट पढ़ा, चार्टर एक्ट याद रखिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो अगला चार्टर एक्ट आया 1813 में, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। सबसे बड़ा हाईलाइट इसका क्या था कि मिशनरीज जो थी, जो कॉन्वेंट स्कूल वाला सिस्टम है ना इंडिया में, वो वो स्टार्ट हुआ था 1813 के बाद में, क्योंकि मिशनरीज को अलाउ कर दिया गया था इंडिया में कि मिशनरीज आ सकती है इंडिया में, वो अपना धर्म फैलाएंगी। और सबसे बड़ा साधन था उसमें ये स्कूलें खोलना, क्योंकि इसी एक्ट के अंदर 1 लाख रुपए का खर्चा करने के लिए बोला था कंपनी को कि आप एजुकेशन के ऊपर खर्चा करोगे। पहली बार इंडिया में बजट में 1 लाख रुपए आया था एजुकेशन के लिए, ठीक है, 1813 में ये आया था और मिशनरीज को भी इसमें अलाउ किया गया था। तो इसके बाद एक अलग ही फेज स्टार्ट हुआ था। तो देखिए इसके जो प्रोविजंस जो थे उनके रीजंस कौन से कौन से हैं। कॉन्टिनेंटल सिस्टम इन यूरोप, क्या ये था, एडम स्मिथ की फ्री ट्रेड पॉलिसी, और इसके अलावा रिलीजियस और मॉरल मिशंस को प्रमोट करना। क्या ये जो तीन दे रखे हैं इनमें से कौन कौन से जो है वो रीजंस थे कि 1813 का एक्ट लाया गया था। देखिए रीजंस तो सारे ही थे, सारे ही रीजंस थे और बड़े इंटरेस्टिंग भी थे। देखिए इनको हम डिटेल में देखते हैं कैसे। देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी को 20 साल की मोनोपोली मिल गई थी 1793 वाले चार्टर एक्ट से, और उसके बाद क्या एक फेज आया था, नेपोलियन बोनापार्ट काफ़ी मजबूत था उस टाइम पर यूरोप में और उसका राइज चल रहा था। तो उसने जो है इंग्लैंड के बिजनेसमैन के लिए बड़ा मुश्किल टाइम ला दिया था, बहुत सारी जो चीज़ें थी उसको बैन कर दिया था और ये सब कुछ था, तो उनका आ, माल बिकना बड़ा मुश्किल में पड़ गया था। तो ऐसे में क्या हुआ था, ये नेपोलियन बोनापार्ट ने बर्लिन डेक्री के नाम से और एक मिलान डेक्री के नाम से दो जो है एग्रीमेंट हुए एक तरह से, आप समझ सकते हो इसको, 1806 और 1807 के अंदर। इससे क्या हुआ, जो ब्रिटिश गुड्स जो थी वो फ्रांस और उसके अलाइज के अंदर इंपोर्ट होना बंद हो गई। तो क्या हो गया, अब ब्रिटिश बिजनेसमैन परेशानी पड़ गई कि हमारा माल तो वहाँ पे जाएगा नहीं, बिकेगा नहीं, और ये बहुत चिंता का विषय हो गया था क्योंकि यूरोप सारा काफ़ी ग्रोथ कर रहा था उस टाइम के ऊपर, और इनका अगर ऐसा हो गया तो फिर हम तो बर्बाद हो जाएंगे। तो ये बिजनेसमैन कहाँ के थे? इंग्लैंड के थे, याद रखिए, जिनका माल बिकना परेशानी में आ गया था। अभी इससे इन हार्डशिप्स को देखते हुए, किसके लिए हार्डशिप थी ये? ब्रिटिश बिजनेसमैन के लिए। तो इन्होंने कहा कि हमको जो है एशिया के अंदर ट्रेड करने दो, आपने सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी को अलाउ कर रखा है, हमको भी अलाउ करो। उनकी अकेले की मैंने मोनोपोली कैसे हो, हम भी हमारा सामान बेचेंगे, इधर बिक नहीं रहा फ्रांस में और उधर, तो फिर हम कहाँ जाए, तो हमें एशिया का मार्केट चाहिए। तो उन्होंने बोला कि मोनोपोली जो है वो डिसॉल्व करो इसकी। एक तो ये बड़ा रीज़न था। उसके बाद एक और बड़ा रीज़न स्टार्ट हुआ उस टाइम पर, तो काफ़ी प्रिवेलेंट हो चुका था। एडम स्मिथ, आपने इकोनॉमी में नाम सुना होगा, फ्री मार्केट पॉलिसी का आपने नाम सुना होगा कि जब मार्केट को इंपॉर्टेंस दी गई थी एडम स्मिथ की थ्योरी में, और कंज्यूमरिज्म को उन्होंने बताया कि मार्केट अपने हिसाब से चलेगा, किसी गवर्नमेंट की सरकार के कंट्रोल की ज़रूरत नहीं है उसमें, डिमांड सप्लाई के हिसाब से मार्केट अपने आप सब कुछ मैनेज करता है। ये एडम स्मिथ की थ्योरी थी और इसी कैपिटलिज्म के ऊपर ही सब कुछ चल रहा था यूरोप में। हालांकि ये बाद में जाके फेल भी हो गई थी बुरी तरह से, लेकिन उस टाइम पर ये काफ़ी पॉपुलर थी। तो ये फ्री ट्रेड जो पॉलिसी जो थी, जिसमें वो कहता था कि फ्री ट्रेड होना चाहिए, जिसमें कोई रोक टोक नहीं होनी चाहिए, अपने आप मार्केट अपने आप को बैलेंस करता है। तो फ्री ट्रेड पॉलिसी भी एक बड़ा रीज़न था, और इसलिए भी उन्होंने बोला कि भाई ईस्ट इंडिया कंपनी का अकेले का मोनोपोली कैसे हो एशिया के मार्केट के ऊपर, ये तो फ्री ट्रेड पॉलिसी है यहाँ पर और यही चलनी चाहिए। तो इस तरह से हमें भी एशिया का मार्केट मिले। ईस्ट इंडिया कंपनी ने ऑब्वियसली इसको अपोज किया था, इस आर्ग्यूमेंट को, लेकिन बाद में क्या हुआ कि स्ट्रिक्ट लाइसेंस सिस्टम आया एक, किसके लिए? ब्रिटिश मर्चेंट्स के लिए, कि वो इंडिया के साथ ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही स्ट्रिक्ट लाइसेंस सिस्टम होगा। मतलब ना तो कंपनी की पूरी तरह से मानी, ना ही इन मर्चेंट्स की पूरी तरह से मानी, बीच का एक रास्ता जो है वो निकाला गया। अभी देखिए इस एक्ट के बाद में एक तो इंडिया के लोगों की एजुकेशन जो मैंने आपको बताया 1 लाख रुपए दिया गया था, ये एक नई रिस्पॉन्सिबिलिटी कंपनी के ऊपर डाली गई, और जो मिशनरी एक्टिविटी जो थी वो स्टार्ट हुई कि मिशनरी जो ये धर्म फैलाते थे जो थे जो अपना, वो लोग इंडिया में एंटर करने लग गए और उनको अलाउ कर दिया गया इंडिया के अंदर अपना धर्म फैलाने का। तो ये एक बड़ा प्लान था अंग्रेजों का कि धर्म भी फैलाओ और एजुकेशन जो है वो इस तरह की होनी भी चाहिए। बाद में कई तरह के आर्ग्यूमेंट चले थे किस तरह की एजुकेशन हो, कैसे हो, क्योंकि वो ये चाहते थे कि ये लोग हमारे लिए काम करें, हमारे लिए जो जो भी कुछ ये करे वो काम आए ब्रिटिश लोगों के ही, उनकी प्रॉस्पेरिटी के लिए वो हो, क्योंकि मैन पावर की ज़रूरत सबको थी, लेकिन मैन पावर तभी काम आए तब जब वो स्किल्ड हो, उसके पास लैंग्वेज हो, उसको समझ में आए, उसके पास एजुकेशन हो। तो ये अपने फ़ायदे के लिए करना चाहते थे इंडिया में। तो ये कई सारे इश्यूज थे। अब देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली जो है वो एंड हो गई इस 1813 के चार्टर एक्ट के अंदर। लेकिन चाइना के साथ जो ट्रेड होता था, खासकर जो टी में जो ट्रेड होता था जो मैंने आपको बताया, उसमें मोनोपोली ईआईसी की रही, ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली रही इसमें, और ये अगले वाले में हटाई गई थी। तो सिर्फ टी के अलावा बाकी जो है उसमें मोनोपोली एंड हो गई। ये देखिए कंपनी के टेरिटोरियल रेवेन्यूज और कमर्शियल प्रॉफिट्स को भी इन्होंने रेगुलेट कर दिया, और ये बोला कि टेरिटोरियल और कमर्शियल अकाउंट्स को सेपरेट रखा जाए। ये भी इनको एक अलग से आदेश दे दिया इस चार्टर एक्ट में। किसने दे दिया? ब्रिटिश पार्लियामेंट ने दे दिया कंपनी को। और ये बोल दिया कि 1 लाख रुपए इंडिया के लोगों के एजुकेशन के ऊपर आप इन्वेस्ट करोगे, ये भी इनको दे दिया। और पहली बार कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन जो थी ब्रिटिश टेरिटरीज की, उसको एक्सप्लिसिटली डिफाइन किया इस चार्टर एक्ट ने। ये आपको याद रखना है, कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन को एक्सप्लिसिटली डिफाइन किया। और लोकल गवर्नमेंट जो इन्होंने बना दी थी, जैसे मद्रास में तो सेवनटीन सेंचुरी में ही आ गई थी लोकल गवर्नमेंट, पहली लोकल गवर्नमेंट इंडिया में मद्रास में आई थी, 1600 कुछ साल में आई थी लास्ट में सी, तो तब से चल रही थे लोकल गवर्नमेंट्स। तो इनको जो है टैक्स इंपोज करने की पावर भी दे दी गई थी। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप था, ठीक है, सिस्टम एक तरह से जनरेट हो रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला जो चार्टर एक्ट आया 1833 में, मैंने बोला थी 20-20 साल से आ रहे थे, तो ये तीसरा आया 33 में। उसने क्या ब्रिटिश कॉलोनाइजेशन को लीगलाइज कर दिया? देखते हैं। लॉर्ड कैनिंग पहला governor general of British India क्या बना था? देखिए 1833 में मैंने आपको बोला था कि सेंट्रलाइजिंग जो टेंडेंसीज थी वो पीक पर आ गई थी। इसका मतलब सबसे ज्यादा सेंट्रलाइज सिस्टम इस टाइम पर था। इस टाइम पर गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल जो था उसको गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बोला गया था, लेकिन ये कैनिंग नहीं था। कैनिंग तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के टाइम पर था। इस टाइम पर था लॉर्ड विलियम बेंटिक। आपने वो मंगल पांडे मूवी देखी होगी, उसमें नाम आता है विलियम बेंटिक का, तो वो यहाँ पर था। उसने कई अच्छे काम भी किए थे इंडिया में, जैसे, जैसे सती प्रथा पे रोक लगाई थी उसने, और जो ठगी सिस्टम जो चलता था, रास्ते में लूट लेते थे व्यापारियों को, उस पर उसने रोक लगाई थी।
तो कई सारी चीज़ें उस टाइम पर हुई थी। तो 33 में लॉर्ड विलियम बेंटिक पहला governor general of British India बना था, तो ये गलत हो गया। Decentralisation started first time with this act, नहीं, ये अभी मैंने आपको बात बोली कि ये तो सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसीज का पीक था एकदम, तो ये गलत हो गया। नेक्स्ट, सिविल सर्वेंट्स के लिए ओपन कंपटीशन क्या इस एक्ट में लाया गया? देखिए इसमें इसकी बात स्टार्ट हुई थी, लाया नहीं गया था, डिमांड हुई थी, लेकिन इसके ऊपर फिर कोई बड़ी, बड़ा जो है एक्शन इसका नहीं हो पाया था और ये बाद में 20 साल बाद जाके पॉसिबल हो पाया था। इसमें इसकी बात बस स्टार्ट हुई थी, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, अकेला, क्योंकि पहला सेंटेंस ही बस इसमें सही है कि ब्रिटिश कॉलोनाइजेशन को इन्होंने लीगलाइज कर दिया था 1833 में। कैसे देखते हैं। देखिए एक वाटरशेड मोमेंट इसको बोला जाता है। वाटरशेड मोमेंट होता है कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रांजिशन हुआ इस, इसके बाद में। इंग्लिश आप में आपकी इस तरह की चीज़ें आएंगी क्वेश्चन के अंदर कि वाटरशेड मोमेंट किसको बोलते हैं। जैसे इंडिया में इकोनॉमिक हिस्ट्री की बात करें तो 1991 जो है इंडिया में वो एक वाटरशेड मोमेंट था, क्योंकि इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन स्टार्ट हुआ इस देश में और इस देश की सारी जो फास्ट ग्रोथ जो है वो इसके बाद ही स्टार्ट हुई थी। पिछले 19 सालों में ये सब कुछ हुआ है। हालांकि पिछले कुछ 2-3 सालों से तो खास कोई प्रोग्रेस नहीं हुई है, लेकिन ये जो 91 के बाद 25 साल जो गुजरे हैं उसको काफ़ी एक ऐसा फेज माना जाता है। क्यों? क्योंकि ये 91 का वाटरशेड मोमेंट जो है वो बताया गया, क्योंकि इसके बाद एकदम से बड़ा चेंज आया, तो ये वाटरशेड मोमेंट था, बड़े चेंजेस इसके बाद में हुए। तो इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशनल और पॉलिटिकल हिस्ट्री में भी बड़े चेंजेस यहाँ पर इस एक्ट के थ्रू हुए थे। गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को इंडिया बनाया गया और सेंट्रलाइजेशन बढ़ गया एडमिनिस्ट्रेशन में काफ़ी ज़्यादा। और ईस्ट इंडिया कंपनी का जो अभी तक का जो स्टेटस था वो ये था कि वो, उसने ही सब कुछ किया था इंडिया में, बाद में उसके पॉलिटिकल फंक्शन और कॉमर्शियल फंक्शन को अलग कर दिया गया। और अब इसके बाद में इसको ऑफिशियली ब्रिटिश क्राउन का एक ट्रस्टी बना दिया गया एज अ कमर्शियल बॉडी। मतलब कि वो जो सारा जो उसका सोवरेनिटी जो थी कमर्शियल मैटर्स में भी, वो भी सारी एंड हो गई। अब अब पहली बार फर्स्ट टाइम प्रोविजंस आए कि इंडियंस को एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर फ्रीली एक्सेप्ट किया जाए। इसीलिए बात आई थी कि सिविल सर्विस जो होती है, जो आईसीएस कहलाती थी, इंडियन सिविल सर्विस, उसमें इंडियंस को लिया जाए, ओपन कंपटीशन रखा जाए। लेकिन ये बात स्टार्ट हुई, लेकिन इसको, इसको बोलते हैं ना अमली जामा नहीं पहना पाए थे वो।
प्रोसेस बहुत डिफिकल्ट था। हालांकि बात स्टार्ट हो गई थी कि पहली बार इंडियंस को एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा बनाया जाए और first time separated the legislative functions of the governor general in council from the executive function. Executive और लेजिस्लेटिव फंक्शन, ये दो चीज हम पॉलिटी में पढ़ते हैं। लेजिस्लेटिव होता है कानून बनाने का प्रोसेस, लेजिस्लेशन लेके आना। एग्जीक्यूशन होता है उस कानून को लागू करवाना, जैसे सरकार लागू करवाती है, बनाती संसद है कानून। तो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव फंक्शंस को अलग अलग किया गया। अभी अभी तक क्या था कि जो काउंसिल जो होती थी वो दोनों तरह के काम संभालती थी, उसमें कोई स्पेसिफिक अलग से सेपरेशन नहीं था, लेकिन इसमें सेपरेशन स्टार्ट हो गया था। तो इस काम के लिए क्या हो, इस काम के लिए लॉ की चीज़ के ऊपर ज़्यादा एम्फेसिस दिया गया। लॉर्ड मैकुले आया था, मैकुलेज मिनट आपको याद होंगे। लॉर्ड मैकुले आया था और उसने लॉज को कोडिफाई किया था। तो लॉ कमीशन लाया गया, जिसको हेड किसने किया, लॉर्ड मैकुले ने, याद रखिए। इस एक्ट को सेंट हेलेना एक्ट भी बोला गया है, ये विकीपीडिया में सेंट हेलेना एक्ट के नाम से भी बताया गया था, तो मैंने वहां से उसको ले लिया। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1833 भी इसको बोलते हैं, लेकिन ज़्यादा फेमस नाम नहीं है ये हमारे बुक्स के अंदर। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट इसको नहीं बोला गया है हमारे बुक्स बुक्स के अंदर, चार्टर एक्ट ही बोला गया है। देखिए, रॉयल चार्टर एक्सटेंड हो गया था अगले अगले 20 साल के लिए, क्योंकि अट्ठारह में लास्ट चार्टर एक्ट आया था, तब तक 20-20 साल के लिए एक्सटेंड ही करते आ रहे थे। 93 में किया, फिर 1813 में किया, फिर अब 33 में भी 20 साल के लिए बढ़ा दिया। और ये ये उसके अंदर प्रोविजंस आए। बॉम्बे और मद्रास की जो प्रेसिडेंसी जो थी उनकी लेजिस्लेटिव पावर भी इन्होंने छीन ली थी, मतलब लेजिस्लेटिव पावर भी चली गई थी अब। इसलिए मैंने बोला कि ये पीक पे आ गया था सेंट्रलाइजेशन जो था सिस्टम का सारा। और गवर्नर जनरल का जो गवर्नमेंट जो था उसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोला गया था पहली बार, पहली बार। इसलिए मैंने आपको बात बोली कि इसने क्या किया था कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन बना दी थी, और अब पहली बार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको बोला गया। क्यों? क्योंकि पहली बार गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया हो गया था अब लॉर्ड विलियम बेंटिक। तो उसकी काउंसिल अब क्या कहलाएगी? इंडिया काउंसिल कहलाएगी। जो अभी तक गवर्नर जनरल काउंसिल कहलाती थी, अब वो इंडिया काउंसिल कहलाएगी, जो उसकी हेल्प के लिए होती थी। और पूरे ब्रिटिश इंडिया के लिए एक्सक्लूसिव लेजिस्लेटिव पावर्स आ गई थी, क्योंकि मद्रास बॉम्बे की जो कानून बनाने की जो शक्ति थी वो भी इनके पास आ गई थी। किसके पास? विलियम बेंटिक के पास में और उनकी उस, उसकी इंडिया काउंसिल के पास में। तो ये पूरे इंडिया के ऊपर कानून बना सकते थे। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उसकी जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ जो थी एज अ कमर्शियल बॉडी वो भी अब एंड कर दी गई थी। जो चाइना के साथ में जो ट्रेड की मोनोपोली बची थी वो भी अब एंड हो गई। ठीक है, ओपन कंपटीशन सिविल सर्वेंट्स के लिए लाने की बस शुरुआत हुई, फाइनल नहीं हो पाया था, याद रखिए। नेक्स्ट देखिए, ये चीज़ आप पढ़ लेना, इसमें और आपको क्लैरिटी हो जाएगी। और हेलबरी कॉलेज का एक नाम आया था उस टाइम, ये था कि भाई यहाँ पर इनको ट्रेनिंग दी जाएगी, लेकिन बाद में वो सिस्टम जो है वो इफेक्टिवली हो ही नहीं पाया था। इसमें देखिए मिटिगेशन ऑफ स्लेवरी की बात बहुत बोली गई थी। इंडिया में स्लेवरी होती थी, दास प्रथा थी, तो ऐसा नहीं है कि हमारा कोई बहुत गजब का सिस्टम था। यहाँ पर बहुत सारी कमियाँ थी और ऐसी ऐसी कमियाँ थी जो दुनिया में शायद कहीं नहीं थी, कई कई सारी चीज़ें ऐसी भी थी। तो ऐसा नहीं है कि अंग्रेज़ों ने सब कुछ ख़राब ही किया था, यहाँ पे आके बहुत सारी चीज़ें उन्होंने ठीक भी की थी और बहुत सारे सिस्टम्स यहाँ पे डेवलप किए थे। देखा जाए तो इंडिया में आज़ादी के बाद में आज तक जितने भी सिस्टम यहाँ पर डेवलप्ड हैं, चाहे वो पोस्ट सिस्टम हो, चाहे वो आ, आ, पुलिसिंग का हो, चाहे वो सिविल सर्विस का हो, सब सिस्टम अंग्रेज़ों ने हमें दिए हैं। उससे पहले हम बिल्कुल गवार थे, बिल्कुल सच है, क्योंकि बहुत पहले 2000 सालों पहले सालों पहले 2000 3000 साल पहले हम बहुत सिविलाइज थे, लेकिन बाद में सारा हमारा डिक्लाइन ही होता गया था, क्योंकि आपस में सब लड़ते रहते थे और सब एज अ यूनिटी ये कंट्री नहीं था। यहाँ पर सिर्फ रियासतों का सारा सिस्टम था। ये बस एक लैंड थी जो जियोग्राफिकली सेपरेटेड थी हिमालय से और इससे, लेकिन एज अ कंट्री का कॉन्सेप्ट यहाँ पर नहीं था। और अंग्रेज आए, उन्होंने इतना परेशान किया इंडिया को, उसके बाद ही उसके रेजिस्टेंस में ये कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुआ था। ये इंपॉर्टेंट बातें हैं। तो कई तरह के इंटरप्रिटेशन बेस्ड क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकते हैं। अभी देखिए, ये स्लेवरी का जो इशू था इंडिया में चलता था और इसको कम करने के लिए भी बोला गया था गवर्नर जनरल की इंडिया काउंसिल को। और मैरिज, उसके राइट्स, इन फैमिली के जो अंदर जो इश्यूज चलते हैं, जैसे प्रॉपर्टी का किस तरह से होगा, इन सब के रिगार्डिंग भी लॉज की बात आई थी। क्यों ये सब बात आ रही थी सारी? क्योंकि अब लॉ कमीशन आ गया था, ठीक है, लॉर्ड मैकुले उसको हेड कर रहा था, ठीक है, और ये बात हो गई। अब अगले 20 साल के लिए कंपनी को थोड़ी लाइफ मिल गई थी, जो उसका चार्टर था वो 20 साल के लिए बढ़ा दिया गया था और इसको बोला गया था in trust for his majesty his heirs and successors, कि इंडिया के अंदर जो टेरिटरीज हैं उसको कंपनी मैनेज कर रही थी इस टाइटल के अंडर। तो अगले 20 साल के लिए ये और चलेगा। कॉमर्शियल प्रिविलेज सारे अबॉलिश कर दिए गए थे और अभी ये सिर्फ एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बची थी। क्यों? क्योंकि गवर्नर जनरल वगैरह जो थे, जो कंपनी के ही थे तो थे अभी तक, अभी तक वो ब्रिटिश पार्लियामेंट के नहीं थे, ये कंपनी के ही थे अभी तक, इसलिए एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बच गई थी, क्योंकि कॉमर्शियल मोनोपोली एंड हो गई थी सब तरह की। हालांकि कॉमर्स ये करती थी, लेकिन उसकी जो मोनोपोली थी वो पूरी एंड हो, हो चुकी थी। तो ये इंपॉर्टेंट इशू था। एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो थी उसको एनलार्ज किया गया था, चौथा मेंबर लॉ मेंबर आ गया था, लॉर्ड मैकुले आया था, मैंने आपको बता दिया था। पहला लॉ कमीशन भी यही लेके आए थे, इसी चार्टर एक्ट के अंदर ही ये सेटअप हुआ था, तो ये आपसे पूछ सकते हैं, मैकुले उसका चेयरमैन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Charter Act of 1853 renewed the authority of the company and allowed it to retain possession of its Indian territories for next 20 years. क्या ऐसा हुआ था कि 1853 में जो चौथा और वो लास्ट चार्टर एक्ट भी था, उसमें अगले 20 साल के लिए जो पोजीशन इसका बढ़ा दिया गया था कंपनी का? क्या ऐसा हुआ था? नहीं, 1853 में 20 साल वाला सिस्टम नहीं, नहीं लाए थे लास्ट वाले में। इसमें इन्होंने ये बोल दिया था कि अगला जो भी डिसीजन आता है तब तक के लिए ही कंपनी रहेगी, 20 साल वाला वाली बात बोली ही नहीं गई थी। और 4 साल बाद तो क्या हो गया था, 1857 की क्रांति हो गई थी और ये 53 में आया था, तो सारे सपने ही खत्म हो गए थे कंपनी के, कंपनी पूरी खत्म हो गई थी। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो कंपनी को चलाते थे, उनके क्या राइट्स जो थे पैट्रोनेज के, क्या वो खत्म कर दिए गए थे? थर्ड है, for the first time in this 1853 act क्या लेजिस्लेटिव फंक्शन जो थे वो एग्जीक्यूटिव फंक्शन से सेपरेट किए गए थे? देखिए ये बात 1833 वाले में भी मेंशन है कुछ सोर्सेज में, लेकिन अधिकतर बुक्स के अंदर ये 1853 वाला ही है। एग्जाम में आप आएगा कि फंक्शन कब सेपरेट किए गए थे तो आप 1853 ही करोगे, याद रखना। कुछ सोर्सेज में ये दिया गया है, लेकिन जो फाइनली इस चीज़ को बोला गया है ये 1853 ही होगा। ठीक है, इसका आंसर होगा 2 एंड 3। पहला गलत है जो मैंने आपको बता दिया कि 20 साल के लिए ये नहीं किया गया था इस बार। देखिए, held in trust for her majesty ये बोल के बोला गया था कि आप इन टेरिटरीज को पजेस करोगे, लेकिन 20 साल के लिए नहीं बढ़ाएंगे, कोई स्पेसिफिक टाइम अलॉट नहीं किया गया था। ठीक है, members of board of control की सैलरी, सेक्रेटरी, इन सब की जो है वो कंपनी के फंड से ही जाती थी, जा रही थी। और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो थे, सीओडी, जो कंपनी चलाते थे इंग्लैंड में, वो 24 होते थे नॉर्मली, पहले 24 थी उनकी संख्या, अब वो 18 कर दी गई थी। उसमें से भी 6 जो है वो क्राउन नॉमिनेट करेगा, ये उन्होंने कर दिया था, मतलब पूरी तरह से खत्म करने की उसकी तैयारी थी। पैट्रोनेज का राइट उसका खत्म कर दिया था। और एक इंपॉर्टेंट जो बात आई थी वो ये था कि ओपन कंपटीशन की जो बात आई थी सिविल सर्विस के लिए, वो एग्जीक्यूट हो गया था प्लान। मैकुले के चेयरमैनशिप में एक कमेटी बनाई गई थी और ये चीज़ आगे पॉसिबल हो गई थी कि ओपन कंपटीशन थ्रो कर दिया गया था इंडियंस के लिए भी। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, इससे पहले अंग्रेजों के पास पंजाब आया ही था, पंजाब का अनेक्सेशन हुआ था अठारह सौ उनचास में, तो पंजाब जीता था, लेकिन वो एक प्रोविंस नहीं था और उसको एक नया एलजी का प्रोविंस बनाया गया था, लेफ्टिनेंट गवर्नर का प्रोविंस बनाया गया था इसी एक्ट के बाद में। तो इससे पहले पंजाब नहीं था, याद रखिए, मतलब वैसे पंजाब एक रीजन था लेकिन अंग्रेजों के अंडर एज ए प्रोविंस नहीं था, लेकिन उसके बाद वो बन गया था। अभी देखिए गवर्नर जनरल जो था उसकी बंगाल के लिए जो एडमिनिस्ट्रेटिव ड्यूटी जो थी वो ख़त्म कर दी गई थी और वो पूरा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ही संभालता था, जो कि बीस साल पहले ही क्रिएट हो चुका था। अब वो पूरा उस पर ही कॉन्सेंट्रेट करेगा, ये इन्होंने बोल दिया था। और लोकल रिप्रेजेंटेशन इंडियंस का कहाँ पर, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल जो थी गवर्नर की, उसमें इंट्रोड्यूस किया गया था पहली बार लोकल रिप्रेजेंटेशन, कि इंडियंस भी उस लेजिस्लेटिव काउंसिल में होंगे, क्योंकि आपको पता है कि लेजिस्लेटिव फंक्शन और एग्जीक्यूटिव फंक्शन अलग हो गए थे, तो लेजिस्लेटिव काउंसिल अलग थी, उसमें लोकल रिप्रेजेंटेशन पहली बार स्टार्ट हुआ था अठारह सौ तिरपन वाले एक्ट के अंदर, ये आपको याद रखना है। अब बात आती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन की। अठारह सौ अट्ठावन में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था, गुड गवर्नेंस एक्ट इसको बोला गया था, क्रांति के बाद ही आया था, तो बड़ा चेंज हुआ था, बहुत सारी चीज़ें अंग्रेजों को समझ में आ गई थी, बहुत सारी चीज़ें चीज़ों के लिए इनके कई तरह के इश्यूज भी खड़े हो गए थे, क्योंकि जो इन्होंने एक बड़ी त्रासदी देखी थी, जो एक बहुत बड़ा एक सेटबैक इनको मिला था कि इंडियंस भी हमारे ऊपर अटैक कर सकते हैं और ख़तरनाक तरीके से हमारा सामना कर सकते हैं, तो ये बहुत सतर्क हो गए थे। और उसके बाद जो इन्होंने देश को बांटना स्टार्ट किया वो आज तक रुका नहीं है। पहले से भी हमारा देश बहुत सारे कम्युनिटीज़ में, रीजन्स में, कास्ट, खासकर कास्ट में बटा हुआ था, उसी का फ़ायदा इन्होंने तगड़ा उठाया। और धर्मों में तो खैर इशू थे ही, तो हिंदू मुस्लिम का इन्होंने बहुत फ़ायदा उठाया उसके बाद में। और ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद में फूट डालो राज करो की नीति इन्होंने तगड़ी अप्लाई करी और उसके शुरुआत होती है इसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से। तो हमें बताना है इसके अंदर, right, For all the communications between Britain and India, the Secretary of State became the real channel.
एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है वो उसका ऑफिस क्रिएट किया गया था। There was a provision of creation of an Indian civil service under the control of secretary of state, क्या ये सही था? इस एक्ट ने क्या ड्यूअल गवर्नमेंट को अबॉलिश कर दिया था जो रेगुलेटिंग एक्ट से आई थी? नेक्स्ट, वॉइसरॉय का एक क्या एक नया ऑफिस आया जिसने गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को रिप्लेस किया। अब आपको याद होगा इससे पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बोला जाता है, उसके बाद वॉइसरॉय बोला जाने लग गया। तो क्या इसने इसको रिप्लेस किया था? लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था और यही पहला वॉइसरॉय इंडिया का बना था। लेकिन क्या इसने इसको रिप्लेस किया था? नहीं, रिप्लेस नहीं किया था। ये दो पोस्ट थी एक्चुअली, लेकिन दोनों पोस्ट एक ही आदमी के पास होती थी, इसलिए ऐसा बोला जाता था और उसको वॉइसरॉय बोलते थे। लेकिन वही वॉइसरॉय गवर्नर जनरल भी होता था, लेकिन नॉर्मली उसको वॉइसरॉय ही बोला जाता था। तो रिप्लेस नहीं किया था, ये गलत है। और ड्यूअल गवर्नमेंट तो 1773 में इंट्रोड्यूस थोड़ी हुई थी, ये भी बात गलत हो गई। इसलिए इसमें सही होंगे सिर्फ फर्स्ट एंड सेकंड, ये गलत है दोनों। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का एक इंपॉर्टेंट ऑफिस क्रिएट किया गया था, ठीक है, और उसी के अंडर ही इंडियन सिविल सर्विस भी क्रिएट हो गई थी, आईसीएस क्रिएट हो गई थी, जिसकी बात पहले से चल रही थी कि ओपन कंपटीशन होना चाहिए सिविल सर्विस के लिए, और आईसीएस के नाम से ये अब स्टार्ट हुई थी। देखिए क्या क्या हुआ था। ये डबल गवर्नमेंट का जो इशू था ये कब आया था? ये पिट्स इंडिया एक्ट में आया था, जब बोर्ड ऑफ कंट्रोल अलग से बनाया गया था और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स पहले से ही थे। तो ये ड्यूअल सिस्टम था ईस्ट इंडिया कंपनी की गवर्नेंस का, जो एंड कर दिया गया था। अब तो ये एंड कैसे हुआ? क्योंकि कंपनी ही एंड हो गई थी, सब एंड हो गया था। कंपनी की जो भी टेरिटरी इंडिया में थी वो अब क्वीन की टेरिटरी थी और इंडिया अब क्वीन के नाम से ही गवर्न होता था। सीधा क्राउन के अंडर इंडिया आने लग गया। नया ऑफिस क्रिएट हुआ secretary of state for India का। जो भी कुछ इश्यूज हैं वो secretary of state of India जो है, जो ऑफिस वहां क्रिएट हुआ था ब्रिटेन में, वो संभालेगा। और ये जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो था वो ब्रिटिश कैबिनेट का एक मेंबर होता था, ठीक है, वहां का बड़ा मंत्री होता था, याद रखिए। ये इसके टाइटल्स थे, ये better government of India, good governance of India act इसको उन्होंने बोला अंग्रेजों ने, ब्रिटिश लोगों ने। और ये इसका सारा टेरिटोरियल एक्सटेंट था। ग्रेट ब्रिटेन की पार्लियामेंट ने इसको इनेक्ट किया था 2 अगस्त अट्ठावन को, और फर्स्ट नवंबर को ये स्टार्ट हो गया था अठारह सौ अट्ठावन में।
ये इसके प्रोविजंस थे। कंपनी को लिक्विडेट कर दिया गया था और ये मैंने आपको बता ही दिया, court of directors, board of control, ये सारे स्क्रैप हो गए थे, ख़त्म कर दिया गया था इनको। और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो कैबिनेट का मेंबर था, जो ब्रिटिश एमपी ही होता था, मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट वहाँ का होता था, और प्राइम मिनिस्टर के कैबिनेट का मेंबर भी होता था, उसके लिए एक अलग से काउंसिल बना दी गई असिस्ट करने के लिए, पंद्रह मेंबर की काउंसिल। और वही एक इंपॉर्टेंट चैनल था कम्युनिकेशन का ब्रिटिश गवर्नमेंट और इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में। सारी बातें उसी के थ्रू होती थी, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के थ्रू होती थी, ये आपको याद रखना है। इंडिया के जो भी अफेयर्स थे उसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन अगर ब्रिटिश पार्लियामेंट को पूछना होता था तो वो इसी से पूछते थे, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से पूछते थे। और ब्रिटिश गवर्नमेंट का, याद रखिए, ब्रिटिश गवर्नमेंट का रिप्रेजेंटेटिव जो है वो वॉइसरॉय होता था, मतलब गवर्नर जनरल भी वही आदमी था और वॉइसरॉय भी वही आदमी था, दोनों एक ही आदमी के पास ये पोस्ट होती थी, इसलिए लॉर्ड कैनिंग ही वॉइसरॉय भी था और गवर्नर जनरल भी था। अगर क्वेश्चन आ जाए तो आपको इस तरह से बताना है। लेकिन पहला वॉइसरॉय कौन था तो वो कैनिंग ही माना जाएगा, कैनिंग ही सही होगा आंसर उसका। ठीक है, वॉइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल भी थी और इंडिया एक डायरेक्ट ब्रिटिश कॉलोनी बन गया था इसके बाद में, क्योंकि अब कंपनी के अंडर नहीं था ये, ब्रिटिश कॉलोनी इंडिया बन चुका था। हालांकि कॉलोनाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो गया था, लेकिन डायरेक्टली वो कंपनी के अंडर इंडिया था, लेकिन अब सीधा ब्रिटिश कॉलोनी इंडिया बन चुका था। कोई पूछे ब्रिटिश कॉलोनी कब बना, अठारह सौ अट्ठावन में बना। ड्यूअल गवर्नमेंट अबोलिश हो गई जो सत्रह सौ चौरासी में स्टार्ट हुई थी। और एक डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स याद होगा आपको, जिसके थ्रू क्या किया गया था, बहुत सारे और स्टेट्स को अपने अंडर ले लिया था अंग्रेजों ने। ये क्या था कि जिसके अगर कोई पुत्र नहीं है कोई राजा के, तो उसका जो है कोई भी दूसरा हायर नहीं माना जाएगा और उसको अपने अंडर ले लेते थे। तो आपने झांसी की रानी वाला सारा इंसिडेंट याद होगा। ये डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के सारे इशू थे जिसके थ्रू बहुत सारे जो हैं स्टेट्स को उन्होंने अपने अंडर ले लिया था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के थ्रू। और डलहौजी ये लेके आया था, डलहौजी ने इसको एग्जीक्यूट किया था, इसको भी इन्होंने एंड कर दिया था, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जस्ट पहले तो कैनिंग आया था इंडिया में, उससे पहले डलहौजी तो चल रहा था। डलहौजी जो गवर्नर जनरल था, और बहुत सारी चीज़ें उस, उस टाइम उसके टाइम पर हुई थी, पहली ट्रेन चलना, टेलीग्राफ और ये सब आना, ये एटीन फिफ्टीज़ में ही हुआ था, उसके बाद में एक क्रांति हुई थी। ठीक है, ये और भी इसके डिटेल्स हैं जो इसमें दे रखे हैं। इंडियन सिविल सर्विस भी क्रिएट हो गई थी जो कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के ऑफिस के अंडर ही आती थी।
याद रखिए। ये इसके एडिशनल डिटेल्स हैं। और काउंसिल सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की भी थी जो पंद्रह मेंबर की होती थी, तो ये भी आप इसमें पढ़ लेना जो आपको इसमें मिल जाएगा। बाकी ये ग्रुप है फेसबुक का, यहाँ पर आप अपनी क्वेरी कोई भी लिख सकते हो, उसको ज्वाइन कर सकते हो, उसका रिक्वेस्ट आप मुझे भेज देना। ये टेलीग्राम का ग्रुप है, इसको आप ज्वाइन कर लेना। सो ये लेसन आपको कैसा लगा? हमने इस चैप्टर का सारा डिटेल जो बुक में भी नहीं है उससे ज़्यादा हमने डिस्कस यहाँ पर किया है, बहुत एम्फेसिस देकर डिटेल्स को हमने पढ़ा है। सो आई होप ये आपको सही लगा होगा और डिज़ायर्ड चेंजेस जो हैं वो भी हम करते जाएंगे, आगे इंप्रूव करते जाएंगे लेसन्स को। लेकिन जो मैं तरीका अपना रहा हूँ ये आपको कुछ टाइम बाद समझ आएगा, क्योंकि जैसा मैंने बोला कि आप खुद पढ़िए बुक को, लक्ष्मीकांत को, और उसके बाद आप देखेंगे कि दो तीन बार पढ़ने के बाद भी चीज़ें बहुत घालमेल कर रही हैं, याद नहीं रह रही हैं, मिक्सअप हो रही हैं। इसलिए ये अप्रोच हमने अपनाया है एमसीक्यूज़ का सबसे बेस्ट अप्रोच है। पॉलिटी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सबसे ज़्यादा नेगेटिव मार्किंग आपकी करवाता है, और नेगेटिव मार्किंग तब होती है जब आपको फॉल्स कॉन्फिडेंस आता है, आपको लगता है कि ए बी सी डी में हाँ ये मैंने पढ़ा हुआ है और ये मेरे को आता है, उसका आंसर तो सी होगा। अगर आपको बिल्कुल ना आए तो आप कोई सा भी नहीं छोड़ोगे, आप छेड़ छोड़ दोगे उस क्वेश्चन को। लेकिन अगर आपको ये लगे कि मुझे आता है और वो गलत आए, फॉल्स कॉन्फिडेंस अगर आपको आए, तब दिक्कत होती है। और फिर नेगेटिव मार्किंग भी इसमें वन थर्ड होती है यूपीएससी में, इसलिए बड़ा दिक्कत वाली बात है। इसलिए एमसीक्यूज़ का अप्रोच हमने अपनाया है, सबसे बेस्ट ये तरीका है। So thanks a lot, keep watching, it was Amit Saini.